Hello दोस्तों, मेरा नाम अमित है। N D T and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आप में से कई लोग हैं वो रेडियोग्राफी टेस्टिंग मतलब कि आरटी के फील्ड में काम करते होंगे। तो उसमें आरटी में दो टाइप के सोर्स मोस्टली यूज़ होते हैं। जो फर्स्ट वाला जो है वो गामा रेज है और दूसरा जो है वो एक्स रेज है। और गामा रेज जो है वो आपका नेचुरल सोर्स है, मतलब उसके लिए आपको कोई अलग से इलेक्ट्रिसिटी का रिक्वायरमेंट नहीं रहेगा सोर्स यूज़ करने के लिए। और आपका एक्सरे जो है वो आर्टिफिशियल सोर्स है, मतलब कि एक्सरे यूज़ करने के लिए आपको करंट वोल्टेज वगैरह का मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी का रिक्वायरमेंट रहता है। तो आज के इस वीडियो में हम एक्सरे जो है उसका मशीन कैसे वर्क करता है, उसका एक्सरे का जनरेशन इक्विपमेंट है, उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट रहता है, वो सब डिटेल में देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा और इसमें हम पूरा मशीन कैसे वर्क करता है वो डिटेल में दिखाएंगे। तो सबसे पहले एक्सरे जनरेशन के लिए रिक्वायरमेंट क्या क्या है वो देख लेते हैं। तो एक्सरे जनरेशन के लिए तीन रिक्वायरमेंट रहती है। सबसे पहला रिक्वायरमेंट जो है वो source of electron. Source of electron, तो कहीं से आपको इलेक्ट्रॉन का सोर्स होना चाहिए और वो जो सोर्स है उसको एक्सेलरेट करना है आपको। एक्सेलरेट एक्सेलरेटिंग इलेक्ट्रॉन्स बराबर टू हाई वेलोसिटी। तो इलेक्ट्रॉन को आपको हाई वेलोसिटी से एक्सेलरेट करना है। और तीसरा जो है वो having a target, target to receive impact of electron, impact of electron. तो ये तीन चीज़ है वो आपको पता होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ है, ये एक्सरे जनरेशन के लिए मेन रिक्वायरमेंट है। अभी हम एक्सरे जब भी जनरेट होता है तो कैसे जनरेट होता है वो देखते हैं। तो X-rays are generated when free electrons free electron free electrons gives up some of energy some of its energy during interaction during interaction with nucleus of atom, बराबर। तो न्यूक्लियस का एटम है उसके साथ इंटरेक्शन होके आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो मतलब कि हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन है वो एनर्जी प्रोड्यूस करता है और ये जो एनर्जी है वो आपको एक्सरे प्रोड्यूस करती है। अभी हम यहाँ पे एक्सरे जो है उसका फिगर देखते हैं कि एक्सरे एक्चुअल में कैसे काम करता है। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने फिगर रखा हुआ है। देखिए ये फिगर में एक ग्लास एनवलप होता है, बराबर। एक्सरे में ये ग्लास एनवलप है, उसमें पूरा सिस्टम रहता है और अंदर की साइड जो है आपका वैक्यूम रहेगा। और यहाँ पे जो फोकसिंग कप करके लिखा हुआ है वो कैथोड का हिस्सा है। तो कैथोड और एनोड करके यहाँ पे दो जगह है। तो कैथोड में जो फोकसिंग कप है वहाँ पे एक फिलामेंट रहता है, वो फिलामेंट हीटेड फिलामेंट है। ये जो फिलामेंट है वो हीटेड फिलामेंट है। तो हीटेड फिलामेंट में से ये आपका इलेक्ट्रॉन है वो जनरेट होगा और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये हाई वेलोसिटी से ये डायरेक्शन में ट्रैवल करेगा, मतलब कि एनोड की साइड ट्रैवल करेगा। और दूसरा एनोड में यहाँ पे टारगेट रखा हुआ होता है। ये जो आपका है ये टारगेट है। तो टारगेट है वहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन है वो स्ट्राइक होगा और वहाँ से आपको एनर्जी जो मिलेगा एक्सरे के रूप में आपको वेव्स मिलेंगे, बराबर। तो इस टाइप से आपका एक्सरे जनरेशन होता है। अभी ये टारगेट के बारे में बात करें तो स्पेशल टारगेट होता है और यूजुअली ये आपका टारगेट जो है वो टंगस्टन होता है, टंगस्टन करके मटेरियल है वो होता है। और ये जो टारगेट है ये एनोड में आपका एम्बेडेड रहेगा। दूसरा यहाँ पे ये भी मैं लिख देता हूँ, एक्सरे ट्यूब जो है उसमें ग्लास एनवलप में ये ट्यूब रहेगा और ये जो ट्यूब है ये आपका पूरा सील्ड ऑफ रहता है और उसमें हाईएस्ट अटेनेबल वैक्यूम रहता है, बराबर। तो इस टाइप से आपका पूरा का पूरा एक्सरे का सिस्टम है वो वर्क करता है। तो अगर इसमें कोई आपको डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.